open interest एक गेम चेंजिंग इंडिकेटर है। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते या फिर आप इसे यूज नहीं कर रहे हैं तो आपसे एक भारी मिस्टेक हो रहा है। इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं कि open interest एक वैल्यूएबल इंडिकेटर क्यों है और क्यों आप इसे ओवरलुक नहीं कर सकते हैं। आप लोगों में से बहुत से ऐसे ट्रेडर्स हैं जो मेनली फोकस करते होंगे प्राइस और वॉल्यूम एक्शन के ऊपर। अच्छी बात है, प्राइस और वॉल्यूम एक्शन यूज करना अच्छी बात है। उसके बावजूद भी अगर आप open interest को कंसीडर करते हैं और यूज करते हैं तो आपको बहुत सारे ऐसे इंसाइट मिलेंगे जो अभी तक आपको नहीं मिल रहे थे। आइए समझते हैं कि open interest क्या है और कैसे यह वॉल्यूम से डिफरेंट है, और यह भी समझेंगे कि कैसे चेंज इन open interest आपको प्राइस मूवमेंट के पहले ही सिग्नल दे देता है। open interest में फ्यूचर और ऑप्शन में मिलते हैं और यह फ्यूचर एंड ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जो अभी डिलीवरी के लिए नहीं गए हैं या फिर डिलीवरी नहीं हुए हैं। वॉल्यूम हुए कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जिनकी डिलीवरी हो चुकी है या फिर वे क्लोज हो चुके हैं। open interest और वॉल्यूम की बात करें तो दोनों ही किसी भी स्टॉक के लिक्विडिटी को बताते हैं और बताते हैं कि कौन सा स्टॉक कितना लिक्विड है, मतलब किस पे कितनी जल्दी हमें अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट हम कर पाएंगे, बाई सेल कर पाएंगे। आइए हम लोग ऑप्शन चेन पे चलते हैं और open interest को गहराई से समझते हैं। यह ऑप्शन चेन है, आप देखेंगे यहाँ यह ऑप्शन चेन दो पार्ट में डिवाइड है। एक तरफ आपको कॉल्स दिखाई पड़ेगा, दूसरी तरफ आपको पुट्स दिखाई पड़ेगा। कॉल के तरफ भी आपको एक कॉलम मिलेगा वॉल्यूम का, पुट के तरफ भी एक कॉलम मिलेगा आपको वॉल्यूम का। कॉल साइड में आपको दो कॉलम मिलेंगे open interest का, एक देखिए ये open interest का और ये है चेंज इन open interest का। ये देखिए चेंज इन open interest और open interest आपको पुट साइड में भी दो कॉलम मिलेंगे। तो वॉल्यूम का हमें एक कॉलम मिल रहा है एक साइड में, वहीं open interest के दो कॉलम मिल रहे हैं एक साइड में। यही गेम चेंजर है और यही हमें अलग से एक इंसाइट देता है जो वॉल्यूम नहीं दे पाता। तो आगे वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिए। आपको इन दोनों वॉल्यूम के कॉलम में एक चीज मिलेगा, वॉल्यूम का क्वांटम मिलेगा। आपको वॉल्यूम के कॉलम में क्वांटम तो मिलेगा, वॉल्यूम का क्वांटम मिलेगा, कितने क्वांटिटी में ट्रेड हो चुका है आपको ये मिलेगा। लेकिन इस वॉल्यूम कॉलम से रिलेटिव वॉल्यूम गायब है। रिलेटिव वॉल्यूम क्या करता है, हमें बताता है कि वॉल्यूम के ऊपर आपका बुलिश डाइवर्जन है या फिर बेयरिश डाइवर्जन है। open interest के दो कॉलम होने से हमें फायदा यह होता है कि हमें क्वांटम, open interest का क्वांटम तो पता चलता है, साथ ही साथ आपका ये जो चेंज इन open interest है यह रिलेटिव स्ट्रेंथ बता देता है और इसके अलावा भी हमें OI स्पॉट का भी पता चल जाता है कि किस स्ट्राइक के ऊपर कितना वॉल्यूम open interest में स्पॉट देखने को मिल रहा है, कहाँ किसका रुझान कैसा है, ये देखने को मिलता है। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन होगा कि open interest का अगर रिलेटिव वैल्यू हमें पता चल रहा है, रिलेटिव स्ट्रेंथ पता चल रहा है, यह हमें किस तरह से फ़ायदा पहुंचा सकता है? अगर यह क्वेश्चन आपके दिमाग में है तो डोंट वरी, इस क्वेश्चन को भी मैं क्लियर करता हूं। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो उसे भी क्लियर करता हूं, वीडियो में बने रहें। जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया कि ये पूरा ऑप्शन चेन दो पार्ट में डिवाइड है, एक कॉल दूसरा पुट। अब आप एक एक करके समझिए। कॉल साइड में हमें open interest में 50% से ज़्यादा हमें चेंज देखने को मिला, ऊपर की तरफ पॉजिटिव चेंज देखने को मिला। साथ ही साथ इसके प्राइस में भी, इसके प्राइस में भी हमें पॉजिटिव चेंज देखने को मिला है। तो इसका मतलब यह है कि मार्केट में बुल्स चार्ज लेने के लिए रेडी हैं और वे पूरे स्ट्रेंथ के साथ मार्केट में उतर रहे हैं। इसके साथ अगर एक और चीज़ मिल जाए कि पुट साइड में भी open interest आपको पॉजिटिव दिखाई पड़े, पॉजिटिव चेंज होता हुआ दिखाई पड़े, और ये चेंज में अगर यहाँ पे नेगेटिव अगर चीज़ दिखाई पड़े, नेगेटिव प्राइस चेंज दिखाई पड़े, तो समझिए ये भी एक बुलिश इंडिकेशन है और दोनों कॉल और पुट मिलके पूरे तरह से बुल्स को निमंत्रण देने के लिए रेडी हैं। अगर ये दोनों चीज़ एक साथ मिल जाए तो समझ लीजिए मार्केट सुपर बुलिश होने वाला है। अब बुल्स का काम तो हो गया, लेकिन बेयर्स का क्या? जो पीछे हमने दो सिनेरियो डिस्कस किया उसको जस्ट उलट दीजिए। आपको पुट साइड में क्या करना है, पॉजिटिव open interest चेंज देखना है। अगर ये चेंज पॉजिटिव है open interest में, साथ ही साथ अगर इस प्राइस को देखिए, अगर ये भी पॉजिटिव साइन है, यहाँ पे ये पॉजिटिव चेंज हुआ है, अभी फिलहाल आपको नेगेटिव होता हुआ दिखाई पड़ेगा, लेकिन अगर ये पॉजिटिव चेंज हुआ है तो यह एक बेरिश साइन है। इसके साथ अगर आपको कॉल में भी क्या हो जाए कि इधर पॉजिटिव इंडिकेशन दिखाई पड़े, पॉजिटिव चेंज open interest में दिखाई पड़े, लेकिन जैसे ये नेगेटिव है वैसे नेगेटिव चेंज प्राइस में दिखाई पड़े, तो यह एक बेरिश साइन है। और ये दोनों साथ में अगर मिल जाए तो आपको सुपर बेरिश साइन देते हैं। आगे बढ़ने से पहले कमेंट में यह जरूर बताइएगा कि open interest अभी तक आपको कैसा इंडिकेटर लग रहा है। देखिए यहाँ तक तो सही है। अब एक और क्वेश्चन आपके दिमाग में अराइज हो रहा होगा और वह क्वेश्चन है कि ठीक है, मैं चेक कर रहा हूँ कि OI स्पॉट हमें पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है कॉल साइड में, उसके साथ प्राइस का क्या रिलेशन है वो भी हम देख रहे हैं, हम चेक कर रहे हैं, और ये open interest हम चेक कर रहे हैं पुट साइड में, और इसके संग प्राइस का क्या रिलेशन है ये भी हम चेक कर रहे हैं।
लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि ये जो open interest चेंज या प्राइस चेंज है, किसी स्पेसिफिक प्राइस पे देखना है या फिर पूरे open interest पे देखना है। सेम के सबको पुट के लिए भी कि किसी स्पेसिफिक प्राइस पे देखना है या पूरे ऑप्शन चेन के ऊपर देखना है। तो मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि आपको ये जो चीजें नोटिस करनी है, वॉच करनी है, ये पूरा ऑप्शन चेन के ऊपर नहीं करनी है। आपको केवल उन स्ट्राइक के ऊपर ये, ये सब चीज़ें ध्यान देना है जो ट्रेडिंग रेंज के अंदर है। अगर ट्रेडिंग रेंज के बाहर कोई भी एक, एक ऐसा स्ट्राइक है और ऐसी चीज़ें नोट हो रही है तो वे हमारे काम की नहीं है। जो ट्रेडिंग रेंज के अंदर हैं और ऐसे चीज़ें हमें नोटिस करने को मिल रही है तो वे हमारे काम का है। इसके बाद भी अगर कोई आपके दिमाग में क्वेश्चन रहा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, या फिर आप मुझे टेलीग्राम पे भी डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और अगर आप वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।